एक साथ इतने सारे खाने की डिश, ये देखकर आप लोग चौंकिए मत। मैं आप लोगों को बताती हूँ, ये सब डिश आलू गुंडा, जलेबी, चना, कढ़ी चावल, पूड़ी सब्जी, ये सब हमारे यहाँ श्री प्रदीप मिश्रा जी के महापुराण कथा में बांटे गए chhappan bhog हैं। आप सभी का मेरे चैनल में अभिनंदन है, स्वागत है। मैं आज आप लोगों को यहाँ पर ये बताऊंगी कि हमारे भिलाई वासी अपना दिल बड़ा करके जितने मेहमान बाहर से आए थे हमारे यहाँ महापुराण कथा सुनने, वहाँ पे लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और अपनी शक्ति के अनुसार भक्ति दिखाई। किसी को किसी प्रकार का तकलीफ़ ना हो, इसलिए लोगों ने यहाँ पर बढ़ चढ़कर खाने का आ, खाना बांटा। यहाँ पे कोई पूड़ी सब्जी बांट रहा है तो कोई खिचड़ी बांट रहा है। यहाँ पर हमें यंग जनरेशन भी देखने को मिला जो खुद ये लोग हॉस्टल में रहते हैं। इन्होंने अपना चंदा इकट्ठा करके लोगों को भरी दोपहरी में बिस्किट बांटते हुए दिखे। कोई बिस्किट बांट रहा है, कोई पानी बांट रहा है। ये देखकर अच्छा लगा कि चलो यंग जनरेशन लोग के बच्चों के मन में भी ये भावना आई कि हम लोगों की सहायता करें और इस आयोजन को हम सफल बनाएं, हमारे भिलाई का नाम रोशन करें। कुछ लोग यहाँ पे खिचड़ी बांटते हुए दिखे, जिनको जो समझ में आ रहा था वो लेकर आ रहे थे और लोगों को बांट रहे थे। यहाँ पे बांटने वाले की कमी नहीं थी, यहाँ पे खाने वाले की कमी हो गई। यहाँ पे कुछ लोग बच्चों के लिए बिस्किट बांटते हुए दिखे। बहुत खुशी से लोग बिस्किट बांट रहे थे और आनंद ले रहे थे, जो देखकर बहुत अच्छा लग रहा था। यहाँ पे हलवा बांट रहे हैं, देखिए कितना हलवा लेकर आए हैं। यहाँ पे कुछ लोग poha बांटते हुए भी दिखाई दिए। ये पुलिस वाले हैं जो कि स्वयं आए हैं और poha बांट रहे हैं। उनका एक अलग रूप देखने को मिला जिसे देखकर बहुत अच्छा लगा। और इसके साथ ही ये देखिए यहाँ चाट भी उपलब्ध है। यहाँ एक चाट वाला भी आया जो अपनी शक्ति के अनुसार सबको चाट बांट रहा है। यहाँ पे लोगों को खाने की कोई भी चीज़ की कमी नहीं हुई, जो मतलब मार्केट में अवेलेबल रहता है सब चीज़ इस आयोजन में आपको खाने को मिलेगा। यहाँ पे सब्जी चावल भी है, जिसे सब्जी चावल खाना हो सब्जी चावल खाएं, poha खाना है poha खाएं। मतलब आपको कोई चीज़ की कमी यहाँ पे महसूस नहीं होगी। यहाँ पे देखिए गर्मी था तो गर्मी को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पे लीची का जो शरबत आता है वो बांट रहे हैं। इसके लिए अच्छी खासी लाइन लग गई। यहाँ पे कोल्ड ड्रिंक भी बांटा जा रहा था। एक ट्रक पूरा, एक मेटाडोर में कोल्ड ड्रिंक लेके आए थे, कोल्ड ड्रिंक बांट रहे थे, मसाला खिचड़ी, यानी आप जो चीज़ चाहें यहाँ पे आपको मिल रहा था। देखिए फल वालों की भी कमी नहीं थी, लोग यहाँ फल बांटने भी आ गए थे। यहाँ पे लोग पपीता और अंगूर काट कर बांट रहे हैं। यहाँ पे आप साबूदाना का poha है, साबूदाना का poha कुछ महिलाएं लेके आई थी और साथ में छाछ लेके आई थी। देखिए मतलब जिसको जो समझ में आ रहा है वो लेके आ रहा है, लोग की सहायता कर रहा है। यहाँ पे रोटी चटनी, यानी कि मैं बोल रही हूँ chhappan bhog पूरा यहाँ पे मिल रहा था। ये महिला अपने घर से कढ़ी और चावल बना के लाई है और देखिए कितनी श्रद्धा से लोगों को बैठा के खिला रही हैं। इन यहाँ पे ये महिला फ्रूटी बांट रही है, यहाँ पे भैया कोल्ड ड्रिंक बांट रहे हैं। कोल्ड ड्रिंक के लिए थोड़ा सा हलचल हो जा रहा है क्योंकि गर्मी का मौसम था और ठंडे के ऊपर लोगों का ज़्यादा जोर था, इसलिए थोड़ी सी भगदड़ मच जा रही थी लेने के लिए, लेकिन फिर भी अच्छा था। और यहाँ पे देखिए कुछ लोग फल लेकर आ रहे हैं, यहाँ पे तरबूज और केला भी ये बांट रहे हैं। लोगों को फल की भी कमी नहीं हो रही है। यहाँ पे गर्मा गर्म खीर सर्व किया जा रहा है। ये सब लोगों की इतनी सेवा की भावना देखकर हमारा भिलाई तो गौरवान्वित हो गया। यहाँ पे है पुलाव और चा पुलाव और सब्जी, यहाँ पे पुलाव सब्जी दिया जा रहा है। इस तरह से लोगों की सेवा की भावना देखकर लोग बहुत प्रसन्न हुए। यहाँ पे चाय सर्व किया जा रहा है लोगों को रात में एनर्जी लाने के लिए और रात भर भजन कीर्तन करते रहें, इसके लिए यहाँ पे चाय भी बांटा जा रहा है। यहाँ पे चावल और सब्जी और चटनी है, जिसको चावल खाना है वो यहाँ पे चावल सब्जी चटनी भी ले सकता है। इस तरह से आपको यहाँ पे सब चीज़ अवेलेबल है। यहाँ पे आपको छोटे बच्चे से लेके बड़े बूढ़े सब सेवा के करते दिखाई दिए और जिनको जो इच्छा है वो लेकर आए। महिलाएं बच्चों के लिए बिस्किट लेके आ रही हैं क्योंकि बहुत सारे लोग अपने साथ छोटे-छोटे बच्चे को लेके आए थे। यहाँ पे aam panna का भी इंतजाम था। यहाँ पे देखिए aam panna सर्व किया जा रहा है। ये सब देखकर आपको ऐसा बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा कि इस इतने बड़े आयोजन में किसी को कुछ खाने पीने की कमी हुई होगी, किसी को किसी प्रकार की कोई तकलीफ़ नहीं हुई। सब भिलाई से बहुत खुश होकर गए। यहाँ पर भिलाई वासियों ने अपने भाईचारा का परिचय दिया और सबने मिलजुल कर सहयोग देकर इस आयोजन को सफल बनाया, इसलिए इतना बड़ा आयोजन सफल हो पाया। यहाँ पर देखिए गर्मा गर्म समोसा, समोसा देखकर किसके मुंह में पानी नहीं आएगा। गर्मा गर्म समोसा देखकर यहाँ बहुत लंबी लाइन लग गई। सुबह में यहाँ पे देखिए उपमा का नाश्ता डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है, हलवा डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। और यहाँ पे देखिए लोग बच्चों के लिए बिस्किट ला रहे हैं। बिस्किट तो बहुत लोग लेके आए थे, बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे। यहाँ पे आगरा का पेठा भी है, आगरा का पेठा दिया जा रहा है। इसके बावजूद भी जब कथा चल रही थी तब में भी धूप में भी लोग लोगों को पानी पिला रहे थे, अंगूर डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे क्योंकि अंगूर थोड़ा ठंडा होता है, और साथ में चाय भी बांट रहे थे। और इस तरह भिलाई वासियों का भाईचारे की भावना देखकर बहुत खुशी हुई। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.